हाई फ्रेंड्स वेलकम टो सीमाज कीचिन दोस्तों गुलगपपा हमारे इंडिया के स्ट्रीट फूड है जो की इंडिया में बहुत पसंद किया जाता है और यह खासकर गर्ल्स को बहुत पसंद होता है तो आज हम गुलगपपा बनाएंगे घर पर ही तो अगर आपको मेरे पसंद है तो प्लीज मेरे इस वीडियो की नीचे लाइक का पटेंड क्लिक कीजेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा तो चलिए हम गुलगपपे के लिए पहले इंग्रीडियन्स देख लेते हैं गुलगपपा बनाने के लिए मैंने आप लिया है औ एक सॉप डो लगा कर त्यार करेंगे तो हम पहले यह काम कर लेते हैं हम एक बर्तन में यह सूजी डालेंगे दो कप दो कप मैदा डालेंगे और यह वेकनिक सोडा डालेंगे इन सबी चीजों को हम ऐसे हाथ से मिक्स कर देंगे पहले और अब इसका हम एक डो बनाकर त्यार करेंगे पानी से अब आटा भी थोड़ा सा टाइठ है इसमें थोड़ा सा पानी और एट करेंगे इसका आटा हम सॉफ नहीं लगा रहे है क्योंकि इसमें हमने सूजी डाल रखा है और जो सुजी होता है वो धीरे थेले पानी को अब्साच करता है तो हम अब तो हम थोड़ा सा पानी और और रखा़ने की थोड़ा रेस्ट करने के लिए तो कि ठीक से सैट हो जाए और सुजी जो है वो अच्छे से पानी को एब्जॉब कर ले तो इसे मिक्स करते हुए ऐसे डोपर के बाद सॉफ्ट कर देंगे कि देखे हमें एक सॉफ्ट अटा लगा कर त्यार कर लिया है अब इसे लगवाग एक घंटे के लिए ऐसे ही रेस्ट होने के लिए रख देंगे इसे किसी चीब बर्तन से ढख कर चुका है अब हम देख लेते हैं आटा बन कर त्यार हो गया है नहीं यह देखिए अच्छी तर देखे हमें जो आटा लगा कर त्यार किया था थोड़ा से सौफ्ट था लेकिन इंदे सूजी है इसकी वज़े से देखे इसकी कंसिस्टेंसी इतनी हो गई है इतना हाट टाइप का हो गया है तो इसलिए हम जब आटा लगाएंगे गूतेंगे तो हमें आटा थोड़ा त्यार कर लेते हैं गुलगपे बनाने के लिए हमने एक बार में इतनी लोई ली है इसकी हम बढ़ा कर लेंगे इस तरह से और इसकी एक बड़ी सी रोटी बना कर तयार करेंगे इस तरह से बेल्टे हुए रोटी बिलकर तयार कर लिए हम ना तो बहुत हम पतली बिल कर लेंगे और ना ही बहुत पतली पतली पेले लिए हम इस एस ₹C a BAR क्ला से ग्लास के शायता से पर चाहिए Alors कि मने आप शाख जकते हैं मैंने आप पर गलास लिया है इस तरह से यह आप शटे今ं मैंत about मैंअरे हम कट कर लेंगे गुलगप्पे के शेप्स को देखिए अब एक्स्ट्रा पार्ट को इसे निकाल देंगे और यह हमारे बन के तियार हो गई गुलगप्पे के शेप्स अब इने फ्राइ कर लेंगे डीप फ्राइए कर लेकर करने के लिए मैंने यह कढाई चणा दिया अब द आलेंगे अब जब भी अची तरह से गरम हो जाएगा तब हम इसमे इसमे गुलगप्पे डालेंगे कि धान रेचे की हम हलकी गरम तेल में गुल गपपे डालें के तो गुल गपए हमारे फूलेंगे नहीं और अगर फूल भी जाएंगे तो यह अच्छी तरह से हार्ड रां रां प्रश्जी नहीं बनेंगे यह सॉन्ख जाएंगे like a poori इसमें गूल कपी डालेंगे और इन्हें थोड़ा सा प्रेस करते रिपा काएंगे अब इन्हें पलट देंगे पुड़ा से अब हम इन्हें निकार देंगे बाहर तो लीजे फ्रेंड्स गूल कपे बनकर तयार हो चुके हैं आप इन्हें मटर और चटपटे पानी के साथ सब्सक्राइब कीजिए और एंजॉय कीजिए अप इस रेसिपी को ज़रूर ठ्राइक कीजिएगा और अगर आपको मेरे ये रेसिपी का वीडियो पसंद आएगो तो प्लीज मेरे इस वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक के जेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुलेगा थैंक्यू